Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में वैदिक सभ्यता के बारे में जानेंगे। So let us start. Sindhu घाटी सभ्यता के बाद भारत में जिस नई सभ्यता का विकास हुआ उसे ही वैदिक सभ्यता के नाम से जाना गया। इस काल में वेदों की रचना हुई और और वेदों पर आधारित जानकारियाँ प्राप्त हुई। उस संपूर्ण काल को वैदिक काल के रूप में जाना गया। वैदिक काल को मुख्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला पूर्व वैदिक काल, जिसे ऋग वैदिक काल के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा उत्तर वैदिक काल। वैदिक शब्द का विकास वेद से हुआ है, जिसका अर्थ ज्ञान होता है। इसके निर्माता आर्यों को माना जाता है। आर्यों के आगमन को लेकर अनेक इतिहासकारों के अपने अपने विचार हैं। जैसे मैक्स मूलर के अनुसार Arya मध्य एशिया से भारत आए थे। डॉक्टर संपूर्णानंद के अनुसार यूरेशिया के पर्वतीय क्षेत्र से ये भारत आए थे। बाल गंगाधर तिलक के अनुसार आर्कटिक प्रदेश से ये भारत आए थे और दयानंद सरस्वती के अनुसार ये तिब्बती क्षेत्र से भारत आए थे। अब जानते हैं वैदिक काल के जानकारी के स्रोत के बारे में। इसमें साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत दोनों प्रकार के स्रोत वैदिक काल की जानकारी के लिए मौजूद हैं। साहित्य स्रोत, इस क्षेत्र में जब किसी पुस्तक और लिखित माध्यम से जानकारी प्राप्त होती है तो उसे साहित्यिक स्रोत कहते हैं। साहित्यिक स्रोत हमें चार वेदों से प्राप्त होते हैं, जिसमें ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद हैं। ऋग्वेद सबसे पुराना वेद है। इसमें दस मंडल और एक हजार अट्ठाईस मंत्र हैं। प्रथम मंडल और दसवां मंडल इसमें सबसे बाद में जोड़ा गया था। तृतीय मंडल में Gayatri Mantra है। सातवें मंडल में दस राज युद्ध का वर्णन है। नौवें मंडल में सोम देवता मतलब वनस्पति के देवता को समर्पित है और दसवें मंडल में वर्ण व्यवस्था की जानकारी मिलती है। ऋग्वेद के संकलनकर्ता कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास जी हैं और Gayatri Mantra के रचनाकार विश्वामित्र हैं। दूसरा यजुर्वेद, इसमें यज्ञ की विधियों का वर्णन है। यजु का अर्थ होता है यज्ञ। इसमें धनुर्विद्या का भी उल्लेख है। इसके पाठनकर्ता को अथर्व कहते हैं। इसमें मंत्रों के साथ साथ धार्मिक अनुष्ठानों का भी वर्णन है।
Yajurveda की भाषा पद्यात्मक और गद्यात्मक दोनों प्रकार की है। यजुर्वेद की दो शाखाएं हैं, कृष्ण यजुर्वेद और शुक्ल यजुर्वेद। इसी ग्रंथ में पहली बार राजसूय तथा वाजपेय जैसे दो राजकीय समारोह का उल्लेख है। तीसरा है सोमवेद। ये वेद संगीतों का वेद है। इसमें सात स्वरों का वर्णन किया गया है। सामवेद को भारत के प्रथम संगीतात्मक पुस्तक होने का गौरव प्राप्त है। चौथा है अथर्ववेद। इसमें सामाजिक कार्य से जुड़ी जानकारियों का वर्णन है। इस वेद को ब्रह्मवेद और श्रेष्ठ वेद भी कहा जाता है। अब पुरातात्विक स्रोतों के बारे में जानते हैं। जब किसी खुदाई में अवशेष व अभिलेखों के माध्यम से जानकारियाँ मिलती हैं, उसे पुरातात्विक स्रोत कहा जाता है। बोगजकोई अभिलेख जिसमें भारतीय देवताओं जैसे इंद्र, वरुण, मित्र, नासत्य का उल्लेख मिलता है। ये अभिलेख 1400 बीसी के समय का है। पूर्व वैदिक काल के गैरिक मिट्टी के बर्तन और उत्तर वैदिक काल के चित्रित धूसर मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं, जिनके आधार पर इस सभ्यता की जानकारी मिलती है। तो ये थी वैदिक काल से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। इससे जुड़ी और भी बातें हम अगले वीडियो में लाएंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.